हेलो welcome friends, मेरा नाम है AbhishekSharma, मैं हूं आपको ऑनलाइन ट्यूटर। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि आप किस तरीके से ब्लॉग पे या तो यूट्यूब पे जब आप कोई भी इमेज यूज करते हैं तो इमेज जो यूज करते हैं उस इमेज पे कोई भी कॉपीराइट ना आए, मतलब विदाउट कॉपीराइट या फ्री कॉपीराइट इमेज आप किस तरीके से गूगल पे सर्च कर सकते हैं या कैसे निकाल सकते हैं। अगर आप, जैसे मैं ब्लॉग बना रहा हूं तो मैं ब्लॉग आपको दिखाता हूं, जैसे व्यू ब्लॉग पे मैं जाता हूं तो आप देख रहे हैं कि जैसे मैंने ये अपना ब्लॉग ओपन किया तो यहाँ पे आपको इमेजेस दिख रहे हैं मेरे ब्लॉग पर, और ये आ, मतलब कॉपीराइट फ्री ब्लॉग के इमेजेस हैं। तो किस तरीके से मैंने ये इमेज यूज किया है, कैसे मैंने निकाला है, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जैसे ये आप देख रहे हैं ना, ये देखिए मैं व्यू ब्लॉग पे जाता हूँ, आप देख रहे हैं यहाँ पे भी देखिए, ये आप देख रहे हैं ना इमेज, तो ये इमेज मैंने कैसे निकाला है वो बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने गूगल के पेज को ओपन करना है। अब जैसे मैंने कोरोना वायरस के ऊपर ये इमेज लगा रखा है, तो ये कैसे निकाला मैंने, मैंने यहाँ पे टाइप करा कोरोना वायरस और उसके बाद मैंने कोरोना वायरस लिखकर एंटर कर दिया। एंटर करने के बाद इमेजेस पे चले गए। अब इमेज पे जाने के बाद ऐसे नहीं कि कोई सा भी इमेज हम उठा के यूज कर लें, क्योंकि कई बार फिर आ, मतलब कॉपीराइट या स्ट्राइक लग सकता है। तो अब कॉपीराइट ना आए इसके लिए आपको क्या करना है, आपको जब इमेज सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको टूल्स का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस टूल्स के ऑप्शन पे आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा है यूजेज राइट्स, तो इस ऑप्शन पे जाना है आपको। उसके बाद ये जो सेकंड वाला ऑप्शन है ये आपको चॉइस करना है। यहाँ पे लिखा है ना labelled for reuse with modification, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए ये वाला इमेज मैंने अभी यूज किया था, आपको मैं दिखा भी देता हूँ। देखिए ये रहा इमेज, ये वाला इमेज मैंने यूज किया है। ऐसे ही अगर आप डाउन आएंगे, अब कोरोना वायरस के ऊपर देखिए ये वाला भी इमेज है मेरे पास, मैंने I think use करा है। ये देखिए थोड़ा सा मैंने एडिट कर दिया है यहाँ पे। और इसी टाइप से आप अगर और देखते हैं, बैक जाता हूँ मैं, जैसे ये वाला है इमेज, ये देखिए, तो इसे मैंने रीयूज करा है। तो किस तरीके से मैंने यहाँ पे लिख दिया था, ये देखिए ये रहा इमेज मिल गया है, ये रहा इमेज, ये वाला मैंने इमेज यूज कर रखा है। तो इस टाइप से आपको क्या करना है, आप सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद जैसे कोई भी इमेज आप सर्च करते हैं, सपोज that मैं इसकी जगह और कुछ ले लेता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया कुछ भी, मैंने डाल दिया दिल्ली, CP और एंटर कर दिया। एंटर करने के बाद अब यहाँ पे इमेज आ रहा है, टूल पे जाएंगे। टूल पे जाने के बाद यूजेज राइट्स पे आपको नीचे जो सेकंड वाला ऑप्शन है इस पे क्लिक करना है और ये वाले जो इमेज आते हैं इन्हें आप यूज कर सकते हैं। आप चाहें तो जहाँ से जो ये इमेज मतलब जिसका यूज कर रहे हैं उसका भी आप मतलब क्रेडिट दे सकते हैं। चाहे तो इमेज के साथ क्रेडिट दे दीजिए, क्रेडिट बाय इस मतलब जो वेबसाइट का लिंक है उससे उसका नाम दे दीजिए। और चाहे तो आप नॉन क्रेडिट भी एक बार नहीं भी देते हैं क्रेडिट तो भी आपका इमेज चल जाएगा, क्योंकि आपने यहाँ पे जो रीयूज विद मॉडिफिकेशन है ये आपने चॉइस करके डाउनलोड कराया। तो कम ही आ, मतलब मतलब एक परसेंट ही जीरो परसेंट चांसेज हैं कि मतलब zero point one percent chances है कि आएगा, नहीं तो नहीं आना चाहिए वैसे। और ज़्यादा बेटर आप ऐसा भी कर सकते हैं ज़्यादा बेटर ऑप्शन के लिए कि आप जैसे इमेज यूज कीजिए तो इमेज के साथ क्रेडिट दे दीजिए। क्रेडिट दे देते हैं तो आप अपनी तरफ से एक तरह से मान लीजिए आपको कोई ऐसी दिक्कत नहीं आएगी या परेशानी नहीं आएगी, आप अपनी तरफ से फ्री हो जाएंगे कि हाँ जी मैंने क्रेडिट दिया था इस इमेज का। तो आपको आज मैंने बताया है कि किस तरीके से अगर आप यूट्यूब पे वीडियो में इमेज यूज करते हैं या आप blogger के लिए इमेज यूज करना चाहते हैं तो आप किस तरीके से आ, मतलब कॉपीराइट फ्री इमेज निकाल सकते हैं गूगल से। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। बाकी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें अपने फ्रेंड के साथ, और प्लस अगर पहली बार यूट्यूब पेज पर आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा पेज को। बाकी मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।